Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग जो है bihar board 12th Hindi objective का जो है यहाँ पे एट्थ क्लास करने जा रहे हैं, राइट। और हम लोगों ने अभी तक जो है सेवन्थ क्लास कंप्लीट कर लिया है, जो आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। साथ में हम लोगों ने अभी तक जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ऑब्जेक्टिव का भी कुछ क्लास कंप्लीट किया है, जो आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से जाकर के जरूर देखिएगा। बाकी यहां पे अभी जो है आपका मैथ और इंग्लिश ऑब्जेक्टिव का क्लास स्टार्ट नहीं हुआ है, जल्द ही स्टार्ट हो जाएगा और जैसे जैसे क्लास होते जाएगा सारा क्लास आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। और आप लोगों को जैसा पता होगा कि फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव है, राइट। तो जितना आपको सब्जेक्टिव में मार्क्स मिलते हैं उतना आपको ऑब्जेक्टिव में भी मार्क्स मिलते हैं, राइट। बट ऑब्जेक्टिव में एडवांटेज ये है कि इसमें मार्क्स कटता नहीं है और इसको कवर करना आसान होता है यदि सब्जेक्टिव के हिसाब से देखा जाए तो, राइट। इसलिए हम लोगों ने सोचा कि सारे सब्जेक्ट्स का ऑब्जेक्टिव कराया जाए, तो यहाँ पे आपको सारे सब्जेक्ट्स का ऑब्जेक्टिव मिलेगा, राइट। तो आप लोग जरूर देखिएगा जिससे आपका ऑब्जेक्टिव अच्छे से कवर हो पाए और अच्छा मार्क्स आपका आए एग्जाम में, राइट। तो चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। बाकी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है आकाश शब्द का विलोम आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर जो है थर्टी सेवन का क्या सही होगा आप लोग बताइए। इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी पाताल, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ओर। बोल रहा है कौन आता है, कौन सा सर्वनाम है, ये आपको बताना है। तो थर्टी एट का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए प्रश्नवाचक, राइट। कौन सा सर्वनाम हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर। बोल रहा है सुबह शब्द जो है कौन सा लिंग है, ये आपको बताना है। तो सुबह शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है, कौन सा लिंग है, स्त्रीलिंग है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की ओर। बोल रहा है तीव्र बुद्धि वाला जो है क्या कहलाता है, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी कुशाग्र, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की ओर। बोल रहा है बालकृष्ण भट्ट के पिता का नाम क्या था, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B Beni Prasad Bhatt, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की ओर। बोल रहा है दमयंती स्वयं स्वयंवर किस लेखक की रचना है, ये आपको बताना है। दमयंती स्वयंवर किस लेखक की रचना है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number C Balkrishna Bhatt. क्या हो जाएगा, बालकृष्ण भट्ट, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की ओर। बोल रहा है उसने कहा था कहानी जो है यहाँ पे क्या है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर जो है 43 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी दिव्य प्रेम की कहानी है। क्या है? दिव्य प्रेम की कहानी है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की ओर। बोल रहा है निम्न में से कौन सी रचना गुलेरी, गुलेरी जी की आ, नहीं है, ये आपको बताना है। निम्न में से कौन सी रचना जो है गुलेरी जी की नहीं है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 44 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी हारे की हरि नाम, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। बोल रहा है जय प्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 45 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी बाउल, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। बोल रहा है धनहीन शब्द का कौन सा समा, धनहीन, धनहीन शब्द जो है वो कौन सा समास है, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष, राइट। धनहीन जो है वो तत्पुरुष समास है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की ओर। बोल रहा है चतुराई में कौन सा प्रत्यय है, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 47, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला option number D I, right. चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की ओर। बोल रहा है जड़ शब्द का विलोम आपको बताना है। जड़ शब्द का विलोम क्या होगा ये बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 48 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी चेतन, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की ओर। बोल रहा है सुक्ति शब्द का संधि विच्छेद आपको करना है। तो सुक्ति शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा ये बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 49 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी सु प्लस उक्ति, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है 50 की ओर। बोल रहा है अग्नि शब्द का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। तो अग्नि शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी पावक, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 51 की ओर। बोल रहा है कपड़ा शब्द का पर्यायवाची आपको बताना है। तो कपड़ा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 51 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए वसन, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की ओर। बोल रहा है समास शब्द का लिंग निर्णय करें। समास शब्द का लिंग निर्णय करें ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 52 का जो सही होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी पुल्लिंग। समास जो है वो पुल्लिंग है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 53 की ओर। बोल रहा है सब धन बसई पसेरी मुहावरे का अर्थ आपको यहाँ पे बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 53 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर डी अच्छा बुरा सबको एक समझना, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की ओर। बोल रहा है प्रतिदिन शब्द कौन सा समास है ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 54 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी अव्ययीभाव, ठीक है। शिव शब्द का विशेषण आपको बताना है। तो शिव शब्द का विशेषण क्या होगा बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी शैव, ठीक है।
चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की ओर। बोल रहा है शिवाजी के पुत्र का नाम आपको बताना है। तो शिवाजी के पुत्र का नाम क्या होगा आप लोग बताइए। 56 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number C Shahu ji, right. Shivaji के पुत्र का नाम क्या था? साहू जी। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 57 की ओर। बोल रहा है जयप्रका जयशंकर प्रसाद की नाट्यकृति है। क्वेश्चन नंबर 57, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 58 की ओर। बोल रहा है सुकून की तलाश की रचना आपको बताना। सुकून की तलाश किसकी रचना है ये आपको बताना। 58 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B Shamsher Shamsher Bahadur Singh की, ठीक है। लास्ट है यहाँ पे इस क्लास का क्वेश्चन, हार जीत शीर्षक कविता में मशक वाला क्या कर रहा है ये बताना। क्वेश्चन नंबर 59 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए सड़क सड़क जो है यहाँ पे सींच रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आज का क्लास का लास्ट क्वेश्चन था जो कंप्लीट हो चुका है। बाकी आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे, राइट। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद जो भी वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स आज के क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video.